तो हे गाईज आज मैं आपको एक्स्प्लेन करने वाली हूँ एक बहुती क्यूट रोमेंटिक और अमेजिंग स्टोरी तो कहानी की शुरुआत होती है सीटी के एक लगजरियस अपार्टमेंट जिसका नाम है इस्टनसी गार्डन्स तो कहानी में तेयूंग एक आर्ट स्टूडेंट होता है जो की एक आर्ट इंस्टूट का स्टूडेंट होता है जिसकी हाली में ग्रेजुएशन कमप्लीट हुई है जिसकी कारण उसे अपना होस्टल छोड़ना पड़ता है तभी ताय को उसके डेड़ का लेटर मिलता है जि क्योंकि वह काफी बड़ी और लगजारी दिख रही थी इसके बाद ताय बिना देरी के अपांटमेंट की और बढ़ता है जहां सामने उसे एक गार्ड खड़ा दिखाई देता है गार्ड ताय से कहता है रूम नंबर 666 नए किरायदार किमते यूंग राइट इस पर ताय कहत बाद जाद नहीं ता कि जिस अपार्टमेंट में वर रहने आया है वह साधार अपार्टमेंट नहीं बलकि डिमेंंथ लिबीटा इसके बाद तैयूंग अपने रूम की तरफ जाता है और रूम का दर्वाजा खोलता है रूम के अंदर देखकर तैय एक बार फ्रेसे शोक हो जाता है क्योंकि उसका रूम काफी जादा ब्यूडिफुल था तैय अपने रूम को देख रहा होता है बगर तभी अचानक एक हील सेंडल तेजी से उसके तरफ आती है और दर्वाजे पर आटक जाता है यह देखकर तैय डैसे चोक जाता है तभी तैय को पीछे से एक लड़की के आवाज आती है लड़की कहती है पाक जीमिन तुमारी हिम्मत के से हुई मेरे सामने आने की चानक एक आवाज सुनकर तैय शोक हो जाता है बगर फिर सोचता है कि पाक जीमिन यह नाम तो मुझे कहीं सुना हुआ सा लग रहा है तैय देखने के लिए पीछे मुड़ता है तबी उसके सामने एक हैंसम सा लड़का आता है लड़का कहता है हे लिटिल बोई मेरा नाम है पाक जीमिन और मैं लड़का यह बोल रहा होता है तबी एक लड़की उस पर आकर अटेक कर देती है और उसे दिवार पर पिन कर देती है लड़की जीमिन से कहती है कि अगर तुमने फिर से मेरे बॉइफरेंट को चीनने की कोशिश की तो मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं यह सब देखकर ताय बिल्कुल शोक हो जाता है ताय उन दोनों के फैसे को गौर से देखता है क्योंकि वह दोनों छेहरे उसे थोड़े जाने पे जाने से लग रहे थे तब ही ताय को अचानक याद आता है ताय सोचता है कि क्या यह दोनों? कि ये दोनों आवर्ड वेनिंग एक्टर, पाक जी मिन और सूपरस्टार ये लिंग है ताय उन दोनों को देख कर एक्साइटेड हो जाता है और सोचता है कि अमें सच में दो सूपरस्टार सेलिबिटीज के साथ सेम अबाटमेंट में रह रहा हूं ताय सोच रहा होता है कि तवे उसे पीछे से दर्वाजा खुलने की आवाज आती है ताय देखने के लिए पीछे मुड़ता है जहां उसे सामने एक हैंसम लड़का दिखाई देता है हैंसम में उसके दर्वाजे पर अटके हील की तरफ देखता है और फिर ताय के ओर देखता है हैंसम मैंन को अपने ओर देखता हुआ ताय पैनिक हो जाता है और कहता है कि यह मैंने नहीं किया यह उन दोनों ने किया है ताय जीमिन और उस लड़की के तरफ इशारा करता है मगर जब वो उनके तरफ देखता है तो उसे कोई दिखाई नहीं देता ये देखकर ताय और भी ज़दा डर जाता है और हैंसम मैं के उड़ देखता है और सोचता है क्या पुलिस को कॉल करने के लिए बहुत देर हो चुकी है तभी हैंसम लड़का ताय से पूछता है क्या तुम यह नए हो? उस पर ताय केता है कि हाँ मैं यहां रूम नंबर 66 में नया गिरायदार हूँ मेरा नाम किमते यूं है ताय की यह केते ही अचानक 665 रूम का दरवाजा खुलता है ताय की बात सुनकर जिमीन और लड़की बाहर आते हैं और केते हैं क्या एक नया गिरायदार? तब ही अचानक हैंटसम लड़का चिल्लाता है और केता है वापस अदर जाओ उसकी आवाज सुनकर तीनों डर जाते हैं और वो दोनों दुबारा दरवाजा लो करके अंदर चल जाते हैं हैंटसम में रूम नंबर 665 की दरव जाने लगता है तब ही वा अचानक रुक जाता है और पीछे मुड़कर ताय से कहता है अब जो मैं करने वाला हूँ वो बच्चों के लिए सूटेवल नहीं है तो तुम अपने रूम में वापस जा सकते हो ये सुनकर ताय कहता है हाँ और जल्दी से अपने रूम में जाकर दर्वाजा लगा लेता है इसके बार वो हैंसम मैं रूम नमबर 665 के ओड़ जाता है और पेर से दर्वाजा मार कर गिरा देता है दूसरी तरफ ताय अपने कमरे में डर के मारे काप रहा होता है क्योंकि रूम नमबर 665 से जिमिन और उस लड़की के चिलाने के आवाजे आ रही थी जो कुछ ऐसी थी ये सारी आवाजे सुनकर ताय डर जाता है और कापने लगता है और सोचता है मैंने तो सुना था कि हाई क्लास अपार्टमेंट के लोग काफी क्लासी और सब्वे होते हैं मगर यहां यह क्या चल रहा है